नमस्कार सभी को और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारी क्लास में। और आज हम अपनी क्लास को कंटिन्यू करते हैं। कल की क्लास में हमने कंडीशनल सेंटेंसेस से रिलेटेड एक्सरसाइज करी थी। आज वही कुछ एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से डिफरेंट एग्जामिनेशन, मैं ये नहीं कहूँगा कि ये सेकंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड से रिलेटेड है, लेकिन मैं ये जरूर कहूँगा कि ये सारे क्वेश्चंस आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से मिलेंगे। यहाँ से हम वही क्वेश्चन लेके आए हैं जो पुराने एग्जामिनेशन में आए हुए हैं। कुछ एक स्टूडेंट्स ये डिमांड करते हैं कि जो भी क्वेश्चन, जो भी टॉपिक हमारे सिलेबस में उन सभी के प्रीवियस ईयर के करवा दीजिए। तो बिल्कुल हम प्रयास ऐसे करेंगे कि आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फायदा हो, आप जानें कि एग्जामिनेशन में प्रश्न कैसे आते हैं और किस तरह से आप ये क्वेश्चन को सोल्व करने की टेक्निक्स देखें। क्या कुछ एक खास बातें होती है, जैसे tenses में जब ये क्वेश्चन टाइप्स हो रहे थे तब मैं देख पा रहा था कि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनमें हमें अच्छे जो है वो विचार अच्छी तरीके से देखिए पूरी जो वर्ब के फॉर्म्स इन सभी चीज़ों को याद करना पड़ता है, मीनिंग याद रखने पड़ते हैं। लेकिन कुछ एक बहुत ही आसान क्वेश्चन होते हैं जिन पे हमें टाइम कंज्यूम नहीं करना है, वो समय हमने बचाना है। उससे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि इस मंथ में हम जो है वो छः test, major test grade second के तीन जीके और तीन इंग्लिश टेस्ट के जो शुरू करे हैं हमने। एक टेस्ट हो चुका है, आप अब भी ज्वाइन कर सकते हो। You will be provided the PDF of the question paper. वो जो जीके का पेपर है उसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, मेरिट निकाली जाएगी अंत में, और जो दो पेपर होंगे उनकी। और बिल्कुल कल के पेपर की खास बात, दो हज़ार अठारह के पेपर में, दो हज़ार अठारह के सेकंड ग्रेड में जो पेपर आया था ग्रेड सेकंड का, जो दिखने में बड़ा आसान लग रहा था लेकिन एप्लीकेशन लेवल काफ़ी हाई था। लोग जब अप्लाई कर रहे थे अपने नॉलेज को तो मात खा गए, गलतियां कर गए। कुछ ऐसा ही क्वेश्चन पेपर हमने कल तैयार किया था। आप सभी को प्रयास ऐसे करेंगे कि वो पेपर मिल जाए कल का। आप देखिए, समझिए। कल के पेपर की मेरिट फिफ्टी नंबर जो है वो रहा। फिफ्टी नंबर वाले जो है वो हम उनको मानते हैं कि वो एक अच्छी परिस्थितियों में है, अच्छी स्थिति में है, बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं जीके में फिफ्टी परसेंट नंबर वाले, क्योंकि पेपर का लेवल ऐसा था। ठीक है, वो पेपर देखेंगे आप और आगे भी हमारे साथ बने रहेंगे। ग्रेड थर्ड से रिलेटेड फुल कोर्स अवेलेबल है एप्लीकेशन पे। डिफरेंट अलग अलग कोर्सेज हमने ट्रांसफॉर्मेशन से रिलेटेड भी कोर्स अलग कर दिया है, एम एच एम स्पोका से रिलेटेड कर दिया है सेकंड ग्रेड के लिए, तो आप वहाँ भी कर सकते हैं। आने वाले दिनों में प्रेपोजिशन से रिलेटेड भी हम एक अलग से क्लास आपको प्रोवाइड करवाएंगे। तो इन्हीं के साथ शुरू करते हैं आज की क्लास। और आज का पहला क्वेश्चन देखिए और सीखिए क्या इस क्वेश्चन में पूछा जा सकता है और ये क्या क्वेश्चन कहना चाह रहा है आपको। देखिए, आई आई को माइंड में आते ही हम एक बात सोचेंगे, ठीक है। जिस तरह से जो अच्छा पढ़ता है वो ये तीन चीजें ध्यान में रखता है।
ये तीन चीजें हमेशा ध्यान में रखता है। जो लोग टाइम बचाने की सोच रहे हैं वो हमेशा सोचेंगे जैसे ही सब्जेक्ट पढ़ा द थीफ सिंगुलर आना चाहिए, इंडिया सिंगुलर आना चाहिए, ही सिंगुलर आना चाहिए, आई आ जाए तो I am present में, आई वॉज पास्ट में और बाकी सब में प्लूरल। ये तीन बातें ध्यान रखेंगे। एक लाइन बोलेंगे I am, I was, I plural, ठीक है। तो ये देखेंगे, इससे क्वेश्चन को आगे करते हैं। I space English for five years. जब कभी भी हमारा, हमें ये याद होना चाहिए before going through the options, options में जाने से पहले, अब देखो आई हैव, आई शैल सभी सभी मैनेज हो रहे हैं। देखिए I am भी होता है, आई हैव भी होता है, आई शैल भी होता है और आई स्टडी भी होता है। जब हमने सब्जेक्ट को पढ़ा, देखिए आगे जो हम पढ़ेंगे, जैसे ही को पढ़ते ही जो है वो जो है वो बहुत सारी चीजें जो है वो डिलीट हो सकती है। जिस तरह से हम अगर हम देखें, ठीक है, थीफ को पढ़े तो भी हम कर सकते हैं, लेकिन इन क्वेश्चन में काफी जो है वो हाई लेवल आया हुआ है। इंडिया का, इंडिया पार्टिसिपेट, इस तरह की वर्ब जो है आने वाली जो है वो वर्ब आने वाली नहीं होगी। जिस तरह से सिंगुलर को देखकर हमें प्लूरल काट देना है, प्लूरल को देखकर सिंगुलर काट देना है, इस तरह की बातें हमने ध्यान में रखनी है। तो फोर फाइव ईयर जब हम ऑप्शन में जाए उससे पहले हमें क्या ध्यान में रखना है, सिंस फोर प्लस टाइम। जी हाँ, जी हाँ, सिंस फोर प्लस में टाइम आए तो हमारी कहानी जाएगी परफेक्ट कंटिन्यूअस वाली वर्ब में। अब हमें तीन वर्ब मिल सकती है, present perfect, पास्ट परफेक्ट और फ्यूचर परफेक्ट। देखिए कौन सी है, ये नहीं है, ये नहीं है, ठीक है, और शैल है स्टडीड भी नहीं है। हमारा आंसर बचा ये। क्यों नहीं है? फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस, सॉरी, जब हम सिंस फॉर टाइम देखेंगे तो हमारे माइंड में आना चाहिए परफेक्ट, परफेक्ट कंटिन्यूअस वाला टेंस, वही आना चाहिए। और वर्ब देखिए, जैसे हमें I have been studying English for five year, ये सही आ रहा है। कुछ एक एक्सेप्शंस है, जैसे यहां पर स्टडिंग की जगह ऐसी वर्ब आ जाए जो वर्ब क्या हो, स्टेटिव हो, तो हम इसकी जगह पर परफेक्ट टेंस देखेंगे, ठीक है। जैसे हम साधारण सेंटेंस देखें कि I have known him for two years, ये सेंटेंस है, इसमें सिंस फॉर टाइम तो आया है, लेकिन हैज हैव थर्ड वर्ब आई है। वर्ब क्या आई है? हैज हैव थर्ड आई है। क्यों आई है, इसके पीछे कारण क्या है? क्योंकि ये जो है नो वर्ब है ना, वो स्टेटिव है, इनमें कभी आईएनजी नहीं लगता, तो ये टेंस हमें नहीं लगाना। लेकिन इस सेंटेंस में स्टडी जो वर्ब है एक स्टेटिव वर्ब नहीं है, डायनेमिक ही है, यानी जिसमें आईएनजी लगा सकते हैं, तो हमें वही ढूंढनी है। क्या पता चला पहले सेंटेंस से कि जैसे ही हमें सिंस फॉर टाइम देखा तो परफेक्ट कंटिन्यूअस की तरफ जाइए और तीन ऑप्शन कट करिए। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, ही तो सिंगुलर आने चाहिए, ये सिंगुलर है, फेल वर्ब की सेकंड फॉर्म है, ठीक है, हैज फॉलन और विल फेल, पोल कर दो इसको, ठीक है।
अब देखिए यहां पर जो है सेंटेंस में हम ये देखेंगे कि ही फेल वर्ब की सेकंड को कोई भी ऑप्शन ही से कट नहीं हो रहा। ही जैसे ही पढ़ा तो प्लूरल काटनी थी जो कि नहीं कट रहा क्योंकि ये सेकंड फॉर्म है। है जा सकता है ही के साथ विल भी आ सकता है, सारी चीजें क्लियर है यहाँ पर, ठीक है। ये दो चीज दो ऑप्शन नहीं देखेंगे, सीडी थोड़ा सा हटके है। ही स्पेस एस्लीप वाइल, वाइल आ जाए तो हमने क्लासरूम में अच्छे से पढ़ा है कि जब कभी भी वाइल आ जाता है सेंटेंस में वाइल आ जाए तो वाइल के प्लस में हमें इज एम आर यानी वोज वर आईएनजी लगाना है, वोज और वर के साथ आईएनजी लगाना है, ये हमने देखा था, ठीक है। While plus was were ING, ये हमने चीज देखी। तो अब देखिए ही वोज ड्राइविंग ये तो आ गया, लेकिन यहां क्या लगाना है, यहां सेम सेम क्या आ सकता है, वोज वर आईएनजी आ सकता है या वर्ब की सेकंड फॉर्म आ सकता है, दो चीजें आ सकती है, ठीक है, वोज वर आईएनजी और वर्ब की सेकंड फॉर्म। ये हमने रूल क्लास में बहुत बार कंसेप्ट कंसल्ट करा है। आफ्टर और वाइल को हम जनरली एक साथ करते हैं, आफ्टर वाइल एंड बिफोर को टेंस के दौरान। देखिए वाइल आ जाए तो बाद में हमेशा ध्यान में रखें, वाइल के बाद वाली वर्ब हमेशा वोज वर आईएनजी होगी, ठीक है। आप बोल के देखिए, while teaching, while playing, while going, while coming, जब वाइल बोलते हैं तो आईएनजी आएगा, ठीक है। तो वाइल वोज वर आईएनजी पक्का। इधर दो वर्ब, वर्ब की सेकंड फॉर्म या वोज वर आईएनजी। आप देखिए यहां पर कौन सी है, वर्ब की सेकंड फॉर्म है या वोज वर आईएनजी है? जी हाँ, वर्ब की सेकंड फॉर्म है। Fall fell fallen, fall fell fallen, इस तरह से। तो ना तो यहां पर वोज वर आईएनजी है ना कोई बात, हमें वर्ब की सेकंड फॉर्म करना पड़ेगा। ही फेल अस्लीप, वह सो गया, वाइल ही वॉज ड्राइविंग, जब वो ड्राइव कर रहा था, बाद में यमू और त्रियंग सो गयो, है ना। क्या समझे? फिक्स रूल याद होने चाहिए। मैं कई बार स्टूडेंट्स को कहता हूं कि आप रट्टा मारिए, आप रट लीजिए उन चीज़ों को जो आपको याद नहीं हो रही है, या फिर जो आपको रूल्स है ना उनको एक बार रट लीजिए। हम बताते हैं विद्यार्थियों को कि क्या करें जब आपने जो चीज़ें क्वेश्चन पेपर जो जो चीज़ें क्लासरूम में पढ़ी है, ये पेज मान लो आपने लिखा है, ये tenses है हमारे, ये इतने रूल जितने भी tenses के उनको रट लो, बीस क्वेश्चन करो, ठीक है। दोबारा पढ़ो तो रट लो, फिर से पढ़ो रजिस्टर को, बीस क्वेश्चन कर लो। ये टेक्निक अपनाते अपनाते आगे बढ़ेंगे, कामयाबी मिलने वाली है, ठीक है। दो क्वेश्चन, पहले में परफेक्ट कॉन्टिन्यूस याद होना चाहिए, दूसरे में वाइल वाला रूल याद होना चाहिए, आप याद करिए। और इससे बाहर बात नहीं है, सामान्यतः इससे बाहर बात नहीं है। क्या कि वाइल के बाद में वोज वर आईएनजी ही लगाओ आप। वा देखो कुछ एक चीजें बताता हूं मैं आपको क्या लगाना है।
हाँ जी, जब हम आफ्टर की बात करते हैं, ठीक है, तो आफ्टर के प्लस में हमेशा हेड वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाएं। वाइल की बात करते हैं, ठीक है, तो वाइल के बाद हमेशा वोज वर वर्ब की आईएनजी लगाएं। इस तरह बिफोर से पहले, ठीक है, बिफोर से पहले हेड थर्ड फॉर्म लगाएं। ये रूल्स आप याद रखिए, ये रूल्स आप याद रखिए, आसानी से बातें हो जाएगी, क्लियर हो जाएगा। बाकी ज़्यादा जानने के लिए आप जो है वो हमारे ज्वाइन कर सकते हैं, Telegram ग्रुप पे अच्छे अच्छे क्वेश्चन डाले जाते हैं, आप उनको ज्वाइन करिए और सुनिए। इन सभी चीज़ों को जानने के लिए आप एक मिनट भी स्किप नहीं करेंगे, आप पूरा वीडियो देखेंगे और पूरी वीडियो, पूरा वीडियो देख के आप प्रयास करेंगे इस तरह से क्वेश्चन सोल्व करने के। आगे चलते हैं। The thief singular है, हमें प्लूरल काटना है, लेकिन यहाँ पर प्लूरल है नहीं। क्यों नहीं है? ये रहा रन अवे, कट गया। क्यों कट गया? क्योंकि ये जो है थीफ वर्ड है, ये सिंगुलर है और रन वर्ड जो है वो प्लूरल है। उसके बाद में वोज है, हेड है और हैज है, ये नहीं कटेंगे। उसके बाद में बिफोर द पुलिस अराइव्ड, मैंने अभी बोला आपको कि जब भी बिफोर लगाओ तो बिफोर से पहले हेड थर्ड फॉर्म आना चाहिए, ठीक है। ये भी नहीं कटेगा भाई, सॉरी टू से, ये भी नहीं कटेगा क्योंकि ये सेकंड फॉर्म है, वर्ब की सेकंड फॉर्म है ये। ये क्या है? वर्ब की सेकंड फॉर्म है, इसलिए ये कटेगा नहीं, ठीक है। Run ran run, run ran run, run ran run, second form है, नहीं कटेगा। तो देखिए यहां पर द थीफ सिंगुलर है, बिफोर आ गया तो माइंड में रखना कि बिफोर के पहले हेड वर्ब की थर्ड फॉर्म और बाद में वर्ब की सेकंड फॉर्म, ये रूल याद रखो। एक बात याद रखें, एक बात होती है कि ट्रेडिशनल अप्रोच है ये, ये ट्रेडिशनल चलता आ रहा है। ये वही क्वेश्चन है जो आप आठवीं से लेकर पढ़ने लगे थे और अब तक पढ़ रहे हैं और अब तक पेपर में आ रहे हैं और लोग नौकरी भी लग रहे हैं और लोग गलतियां भी कर रहे हैं। याद रखें इस बात को। ये कितना आसान क्वेश्चन है कि बिफोर के पहले हेड हेड थर्ड फॉर्म लगा दो, आफ्टर के बाद में हेड थर्ड फॉर्म लगा दो, वाइल के बाद में वोज वर आईएनजी लगा दो। ये कितनी आसान बातें हैं। थिंक अबाउट इट, सोचिए, समझिए इस बात को कि कितना इफेक्टिव हो सकता है ये तरीका कि आपने अपने रजिस्टर को याद किया और सब चीजें। जी हाँ, प्रैक्टिस के अलावा हमारे नोट्स में, हमारी जो क्लासेस में कहीं भी किसी भी तरह की जो है वो कमियां नहीं है, क्योंकि हमने रेनन मार्टिन, एफ टी वुड और जो है वो टॉमसन तीनों किताबों को क्लासरूम में पढ़ लिया है, tenses हो चाहे कुछ भी हो। इवन हमने एस्पोका एमएचएम को जो फ्री लीच में से पढ़ लिया है। तो ये सारी चीजें, रूल्स हमारे पास बहुत है, बस एक्सरसाइज की कमी है। ये प्रश्न वो है जो आसान है, सिंपल है, लेकिन पेपर में आते हैं, गलत होते हैं, बहुत सारे प्रश्न आएंगे, ठीक है। देखिए द थीफ बिफोर, बिफोर आएगा तो हेड थर्ड फॉर्म, एक ही उत्तर बनेगा और उत्तर ही नहीं बनेगा, एक ही उत्तर बनेगा। उसके बाद देखिए इंडिया सिंगुलर है तो पास्ट काट तो जो है वो प्लूरल काट दो, नहीं कटेगा। दिस ट्रॉफी नेक्स्ट ईयर, अब नेक्स्ट ईयर आ जाए तो फ्यूचर, नेक्स्ट ईयर आ जाए तो फ्यूचर, हैज प्रेजेंट होता है, पार्टिसिपेट प्रेजेंट होता है और वोज पास्ट होता है, तो will practice, will participate, will participate, participate, will participate. तो ये क्यों आया? क्योंकि बहुत आसान क्वेश्चन है। ये वर्ब जो है ना फ्यूचर सिंपल की वर्ब, ये मैं सबसे आसान मानता हूं tenses में, सबसे आसान। लेकिन जब ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ मिक्स हो जाती है कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी फ्यूचर सिंपल बनती है, इज एम आर भी, तब कहानी गड़बड़ होती है। लेकिन हमने बहुत अच्छे से करा इसको, ठीक है। चार क्वेश्चन हुए। आज हम लगभग जो है वो दो पार्ट में tenses को करेंगे। आज हम कुछ एक क्वेश्चन करेंगे, कल एक, कल कुछ एक करेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद देखिए क्वेश्चन वन सिंगुलर, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है। और आप देखिए खूबसूरती देखिए इस क्वेश्चन की, आप जानिए क्या पूछा जा सकता है हमें। One who space poem is a poet, right right वगैरह। तो वन जो है ना, आपने पढ़ा होगा एक रूल, क्या पढ़ा होगा कि जब कभी भी रिलेटिव प्रोनाउन किसी सेंटेंस में यूज किया जाता है तो यहां आने वाली रिलेटिव प्रोनाउन के बाद में आने वाली वर्ब इस वाले एंटीसीडेंट को के अकॉर्डिंग आती है। यानी रिलेटिव प्रोनाउन क्या होता है, who, whom, which, who, whom, that, इस तरह के रिलेटिव प्रोनाउन आते हैं, ठीक है। तो यहां पर हु आया है, हु से पहले जस्ट क्या है, ये वाला वन है, जो कि क्या है, वन हु, ये एक प्रोनाउन है। ये क्या है, एक प्रोनाउन है। इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच पूछे ना तो आपको प्रोनाउन, प्रोनाउन तीन तरीके के होते हैं, वन तीन तरह के होते हैं, वन तीन तरह के होते हैं। एक तो वन का मतलब होता है, वन का मतलब होता है एक संख्या, और एक वन का मतलब होता है ऑल, ऑल का मतलब जैसे वन मस्ट गो देयर, यानी एक व्यक्ति को जाना चाहिए, यानी सभी व्यक्तियों को वहां पर जाना चाहिए, इस सेंस में वन का यहाँ पर जो है वो ऑल को अगर मैं कहूँ तो थोड़ा सा अगर मैं इनकरेक्ट मानूं तो ऑल के लिए मैं ये कह सकता हूँ जेनेरिक सेंस, जेनेरिक का मतलब सभी पूरी दुनिया पे अप्लाई। और एक होता है वन कौन सा, this one that one, this one और दैट वन, रिप्लेसिव वन होते हैं। ये तीन प्रकार के प्रोनाउन होते हैं वन, सॉरी तीन प्रकार के वन होते हैं, जिनमें पहला जो वन संख्या के लिए वो नाउन होता है, बाकी दोनों प्रोनाउन होते हैं। रेनन मार्टिन के अंदर एक सेंटेंस में इसको नाउन बताया हुआ है, वहां प्रोनाउन कर लेना, ठीक है। तो one who space poem is a poet, तो यहां पर वन क्या है, सिंगुलर, तो सिंगुलर वर्ब आएगी। तो देखिए यहां पर इज भी सिंगुलर है, रोट का सिंगुलर प्लूरल होता नहीं सेकंड फॉर्म का, ये भी सिंगुलर और ये भी नहीं। तो यहां पर इज ये क्या है, प्रेजेंट टेंस है। तो इस इज से पता चला कि ये प्रेजेंट है, तो यहां पर भी इधर वाले भी क्या आएगा, प्रेजेंट आएगा, यानी ना तो पास्ट आएगा ना फ्यूचर आएगा।
ठीक है, तो यहाँ पर ये यूनिवर्सल ट्रुथ बनता है क्या कि जो पोएम लिखता है वो पोएट कहलाता है, जो ड्रामा लिखता है वो प्ले राइट होता है, जो है ना प्ले लिखता है वो प्ले राइट होता है, जो जो गाना गाता है वो सिंगर होता है। ये एक यूनिवर्सल ट्रुथ के सेंस में लिखेंगे और यूनिवर्सल ट्रुथ के लिए आती है वर्ब की first form. One who writes a poem, writes poem, जो कविताएं लिखता है इज अ पोएट, वो कवि होता है। ठीक है, पढ़ाता है वो मास्टर होता है, पढ़ता है वो विद्यार्थी होता है। यूनिवर्सल ट्रुथ ही है ये। हमें सिर्फ दो से तीन यूनिवर्सल ट्रुथ पता है। पहला यूनिवर्सल ट्रुथ, पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाती है। दूसरा दूसरा water boils at hundred degree Celsius, दो ही। ठीक है, उसके बाद में देखिए the dress is nearly space out. क्या समझे इस क्वेश्चन से? ये समझे कि दो प्रकार की वर्ब होती है, एक होती है फाइनाइट वर्ब और एक होती है नॉन फाइनाइट वर्ब। दो तरह की वर्ब होती है, finite and non finite verb. जब हम फाइनाइट वर्ब की बात करते हैं तो सब्जेक्ट के पास वाली होती है, ये इज यहां पर आ गई है। अब हमें इज मिल गया है और ये सारी वर्ब ही है, ये सारी वर्ब ही है। हमें ख्याल इस बात का रखना है देवी और सज्जनों कि अगर हमें is, am, are, was, were वगैरह वगैरह पहले मिल जाए, हेल्पिंग वर्ब मिल जाती है, तो देखिए कुछ एक बातें का ख्याल रखेंगे। कैसे ख्याल रखेंगे, आप ऐसे देखिए इसको, ठीक है, मैं यही लिख देता हूं कि अगर हम बात करें इज एम आर की, तो इज एम आर के प्लस में या तो आई एन जी आएगा या वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। अगर हम बात करें हैज हैव हैड की, तो इसके प्लस में या तो वर, या वर्ब की या क्या वर्ब की थर्ड फॉर्म ही आएगी। Is am has have had के बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म ही आएगी। अगर हम बात करें वोज वर की, ठीक है, तो इसके प्लस में या तो वर्ब की आईएनजी आएगी या वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। अगर हम बात करें डू डज की, ये प्रश्न आता है, अगर हम डू डज की बात करें तो हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आएगी। अगर हम डिड की बात करें तो इसके प्लस में हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आएगी। याद रखें इन चीजों को हमेशा, ये वर्ब फ्रेजेज है जो पेपर में पूछी जाती है। अब हमें क्या मिला, इज मिल गया, तो इज के बाद क्या आ सकता है, या तो आईएनजी या थर्ड फॉर्म आ सकता है। देखें जरा दोनों में, वियर वर्ब की थर्ड, इनमें आईएनजी नहीं है, इनमें आईएनजी नहीं है, तो क्या होगा, वर्ड कुछ होता ही नहीं। देखिए ये बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल है, पेपर वाला एग्जाम्पल है कि ऐसे भी आते हैं, जैसे जैसे कट का सेकंड फॉर्म वो कटड लिख देते हैं। ये देखिए ना, वियर वोर वोर्न, तीन होती है ना ये, तो इसको वर्ड बोला है, गलत है, ठीक है। वियर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है जो कि कभी आती नहीं, वोर वर्ब की सेकंड फॉर्म है जो कि कभी आती नहीं, और बचा इन दोनों में से क्या, वर्ब की थर्ड फॉर्म बची। ऐसे करना है, जैसे आप सोच रहे हो ना वैसे परिस्थितियां विकट हो सकती है, परिस्थितियां विपरीत हो सकती है। देखिए जरा इस क्वेश्चन को, एड्रेस इज नियरली, इज आ गया तो इज के बाद में कौन सी वर्ब आ सकती है, दो, दो में से इसमें कितनी है, एक। तरीका होना चाहिए पेपर करने का।
Had you woken up earlier, you space seen, seen आ गया, वर्ब की थर्ड फॉर्म पहले दे दी। और वर्ब की थर्ड फॉर्म से पहले क्या क्या आ सकता है, देखिए, या तो आ सकता है इज एम आर, या आ सकता है हैज हैव, या आ सकता है वोज वर। करिए इसको, ठीक है, वोज वर आ सकता है उसके, यानी हैज हैव तो ये आ गया ना, हैज हैव ये रहा, ठीक है, तो यही आएगा और कुछ नहीं आएगा, मैं बता रहा हूं ना, समझिए इस बात को। वर्ब की थर्ड फॉर्म आ गई सीन, ठीक है, तो इधर क्या लगेगा, यहां पर has have, is was, is am are was were, यही लगेगा, has have had, is am are was were, यही लगेगा और कुछ नहीं लगना। देखिए जरा, ठीक है, तो ये क्या है, बी है, ठीक है, would have been see being seen, would have being seen, ये तो फ्रेज ही गलत हो गई, ठीक है। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, would be seen, would have seen, या फिर विल हैव सीन या वुड हैव सीन, इनमें से क्या होगा। कंडीशनल वाली बातें याद करिए, कंडीशनल जो पिछला हमारा टॉपिक था उसको याद करिए कि क्या अगर एक तरफ हेड वर्ब की थर्ड फॉर्म हो तो वुड हैव थर्ड फॉर्म आना चाहिए, वुड हैव थर्ड फॉर्म आना चाहिए। तो ये क्या है, विल हैव है, और इसमें हैव नहीं है, इसमें वुड नहीं है, तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा, ठीक है, ये हमारा उत्तर हो जाता है। उसके बाद देखिए, सीखिए इन चीजों से, सीखिए, यहाँ पर हमें ये वर्ब फ्रेजेस याद होने चाहिए, ठीक है। और देखिए, और देखिए, उसके बाद my sister saw a snake, अब देखिए आ गई ना कहानी वही, my sister saw a snake while आ गया, तो वाइल वाले रूल याद कर लीजिए, है ना, वाइल वाला रूल रूल याद कर लीजिए, ठीक है। तो माय सिस्टर सो वर्ब की सेकंड फॉर्म तो पहले आ गई, और याद ये हो ना हो, आप ये सोचिए वाइल के बाद में हमेशा वर्ब की आईएनजी वाला आएगा, वोज वर आईएनजी आएगा, तो वोज वॉकिंग वॉक्स नहीं आएगा, इज वॉकिंग वर वॉकिंग तो किसी हाल में नहीं होगा, ये हमारा उत्तर होगा। हमने बहुत ही अच्छे तरीके से इसको कंसल्ट करने की कोशिश करी है और हम करते हैं और हम करते रहेंगे, ठीक है। हम एक बार फिर से आपके सामने हाजिर होंगे इन द नेक्स्ट क्लास। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए, अपनी लर्निंग को इम्प्रूव करते रहिए, प्रश्न करने की टेक्निक को समझिए, टेस्ट का ख्याल रखेंगे, हर चीज़ जो है वो एग्जामिनेशन के लिए जो हमारा साथ दे सकती है उस हर चीज़ को आजमा के देखेंगे। मिलते हैं अगली क्लास में, धन्यवाद।